अज़ो वरिवान वेलकम तो आवर न्यू वीडियो उमीद है आप सब लोग खरीए से होंगे आज की वीडियो देखकर आप लोग बहुत खुश होंगे क्योंकि आज की वीडियो जो है वो अन्बॉक्सिंग वीडियो होती है उसमें हम एक गिब अवे भी करते हैं आज की वीडियो में हम जूला जर्मनी से ये शिम्मेंट आई हुई है इसको अन्बॉक्स करेंगे बिसिकली टेबल टैनिस से रिलेटेड है लेकिन अगर आप बैनमिंटन के प्लेयर है या टैनिस के स्व शौश के प्लेयर है तब भी पुरी वीडियो देखेगा क्योंकि बह हमने अनाउंस किया था कि हम एक पावर प्रो सीरीज का एक रैकट जो है वो गिब आवे करेंगे उसके लिए जो लोग कौलिफाई की हैं उनकी हमने पर्चिया डाल कि इस बॉक्स में डाल ली है अब इसको मैं बिस्मिल्ला पढ़ के एक पर्चिया उठाऊंगा और जो भी व अच्छा जी ये है कोई F.S.1307 F.S.1307 के नाम से कोई ID है जो भी ID है वो हमारी इस वीडियो को नीचे कॉमेंट करें या info at utek.pk पे राप्ता करें लेकिन प्लीज एक ही email में अपनी information बता दें ताकि हम उनको उनकी जो give away का racket है वो हम पुचा सकें अब हम देर नहीं करते हैं अपनी unboxing वीडियो का अगाज करते हैं सबसे पहले हमारे पास ये कार्टन है इसको खोल के चेक कर लेते हैं आप सबसे पहले देखें कि पैकिंग कितनी जबरदस है हर पैकिंग के उपर आपको एक पैकिंग निस मिलेगी इसकी इसको हम खोल लेते हैं मुझे लगता है ये बैट होंगे इसे हम इस कार्टन को खोल दे हैं तो इसके अंदर हमारे पास एक टीटी बैट है इसका model है इसको रोजी समैश भी बोलते हैं ये हाई-end model है बहुत इच्छी quality का अब इसकी में details में नहीं जाओंगा कि इसकी क्या specification है क्या इसकी सारी मामलात हैं लेकिन मैं सिर्फ आपको इसकी price बताओंगा और model नहीं बताओंगा आप अगर मुझे request करेंगे तो फिर मैं detail video इसके अंदर भी इनर हैं तो इनर हैं तो इसका मतलब है कि इसके अंदर bats होंगे यह बिलकुल यहां पी भी हमारे पास एक बैट आ जाता है आप देखें टीम मास्टर यह सीरीज है टीम की टीम मास्टर टीम जूनियर टीम स्कूल तो यह हमारे पास टीम लाइन का मौडल है टीम मास्टर इसके बाद जी हम अपना कार्टन अगला खोलते हैं मैं कोशिश करूँगा कि जिसमें मुझे लगए कि यह कार्टन रपीट हो रहा है क्यूंकि हो सकता है कि वह सारे कार्टन के अंदर सेम ही product हो quantity की वज़ा से तो व कार्टन मैं नहीं खोलूँगा मैं वही कार्टन खोलने की कोशिश करूँगा जिसके अंदर यूनीक product होगा ताके maximum कोशिश हो के short video बने और इसमें आपको maximum मैं आपको products दिखा सेको अच्छा जी ये भी हमारे पास bat है और ये bat है हमारे पास team सिंपल जो team series का bat है team school इस तरह की packing में आता है sponge इसका बहुत ही बहतरीन है आप देख सकते है FL handle है इसका pure wood के अंदर इसका blade है अगला कोलते हैं अगले कार्टन में आप देखें ये आपको green color की जो टेप लगी नज perfection करते हैं कि जो इनों क्लेम किया हुआ है कि वही प्रोडक्स इसके अंदर है ये नहीं है अच्छा जी मेरा ख्याल में इसके अंदर अच्छा जी ये हमारे पास आ जाता है बैट जूला का जो हमारे पास सबसे सस्ता बैट है वह है team beat और सबसे मज़ी की बाद ये है कि इसके अंदर जो रबर लगे हुए और पिपस आउट रबर लगे हुए और पिपस आउट रबर का आपको पता है कि जो भी beginner लेवल पे खेने वाले होते हैं उनको control करना बड़ा easy होता है तो control के इसके 10 out of 10 है और बहुत ही मज़े का light weight ये बैट है sorry ये सबसे सस्ता नहीं है इससे एक और सस्ता है वो भी आपसे इंशाला जल्दी आपको मैं दिखाता हूँ उसके बाद ही हम अगला कार्टन खोलते हैं इस कार्टन के अंदर भी हमारे बैट्स हैं क्योंकि मुझे packing से idea हो गया है इसके अंदर inners हैं और हर inner के अंदर बैट्स ही होते हैं और इसके उपर लिखा हुआ है जैसे आप यह देखें इस डेटेल सारी mention होती है टीटी बैट मैच प्रो यह मैच सीरीज है एक टीन सीरीज है यह मैच सीरीज का मैच प्रो है सबसे उपर वाला मॉडल है मैच सीरीज का आप इसकी packaging लेखें कितनी मज़ी की packaging है मैट फिनिश के अंदर बहुत ही हाई quality इसकी packing है डेटेल में नहीं जाएंगे आप मॉडल देख लें जूला मैच प्रो और यह मैच लाइन का बैट है और याद रहे यह दुनिया का दूसरा बड़ा टेबल टैनिस ब्रैंड है बट कार्टन ले लेते हैं इस कार्टन के अंदर जो इनर का style है वो different है तो यह basically inner है और इसके उपर है यह सबसे सस्ता है जो इस तरह की पैकिंग आती है इसके अंदर आपको यह व्यला मिलेगा अब जो टीटी बाट भीट था उसके अंदर जो rubber यूज़ किये थे वह out थे इसके अंदर proper पर प्लेन रबर्स जिसे हम इंवर्टिड रबर्स बोलते हैं वो रबर यूज किए गए और स्पॉन के साथ हैं बहुत लाइट वेट है और गृप इसकी बहुत मज़िक है स्पिर्ट यहां पर लिखा हुआ है यहां पर सारी बार कोड़ पर आप स्कैन कर सकते हैं और लाजमी जब भी आप जूला के प्रोड़क्स बाय करें उस पर यूटेक का स्टिकल लगा हुआ होगा उसको आप स्क्रैच करके चेक कर सकते हैं कि वो प्रोड़क्ट औरिजिनल है के नहीं है यह को क्हों लेते हैं इसके अंदर इनकी बौल आभा कि अहाँ थेक्नालोजी आ रही है है लेकिन अप्र बीस टेकनालोजी बॉल नहीं है यह पोली बॉल है और यह सीमलेस बॉल हैं उसके पर बास यह काड़ आ जाता है एसके उपर भी custom की stamp लगी हुई है तो इसके मनला है खुला हुआ है और मुझे लगता है इसके अंदर भी बैट हैं और यहाँ मेरें पर information ये बता रही है टीटीogene division का एसके अंदर बैट है और पर प्रीएम मौडल है उसका टीम प्रीमियम उसको हम बोलेंगे यह आप चेक करें जी यह इस तरह की पैकिंग होगी आपको मिलेगी टीम प्रीमियम जो एक लाइन होती है जैसे टीम लाइन है उसके बाद आपकी मैच लाइन है इनकी पैकिंग सेम होगी उससे हटके फिर आप दूसरी लाइन में जाएंगे तो पैकिंगेंग हो जाएगे इसके बाद यह हमारे पास कार्टम आ जाता हूझ जीं यह बहुत बड़ा कार्टन है आपको विडियो में लग रहा हूं इतना बड़ा प्रस्थमिन लेकिन यह काफी बड़ा काटन है तो मैं जरा पहले अपनी जगा बना लूँ इसके अंदर फर्दर कार्टन से अच्छा जी हमारे पास ब्लेड आगे है इसके उपर लिखा हुआ है ब्लेड जे कार्बन एफ ल कार्बन एफ ल मॉडल एसका जे कार्बन एफ ल तो जी यह बैड है मारे पास देख सकते हैं और यह इस तरह की पैकिंग में आएगा इसके अंदर सारे वही हैं तो इसकी प्राइज मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं उसके बाद इसी में हम अपना तीसरा कार्टन खोलते हैं इसके अंदर भी ब्लेड है और यह ब्लेड है हमारे पास जे ओफैंसिव यह बिसी के लिए जे पहले कार्बन हमने खोल ला है उसके बाद यह जे ऑफैंसिव है उफैंसिव प्लेड को सूट करेगा इसके अंदर सारे यही है उसके बाद आप यहां पर कैमरा को क्लोज कैमरा अगर देखें तो यह सारे हमारे खुबसरोत पैकिंग इसको स्लाइड करके आप खोलेंगे तो यह आपको ब्लेड मिलेगा अप डिटेल स्पेसिफिकेशन में नहीं जाओंगा वो अगर आप रुक्वेस्ट करेंगे मुझे तो इन्शाला उस पर मैं एक वीडियो बना दूँगा जो भी आप प्रोडक्ट ब हूँगा क्योंके मैं प्राइज इसकी तरफ मुझे देखना पड़ता है तो वीडियो लंबी हो रही है उसके अलावा जी हमारे पास गार्डियन आ रहा है टैजो गार्डियन प्रोफेशनल सीरीज का ब्लेड है और यह प्रफार्मस लाइन है प्रफार्मस सीरीज है यह हमारे पास ब्लेड है जी तैजो गार्डियन तो इसके अंदर हमारे पास ये तीन तरह के कार्टन्स हैं और इसके लावा हमारे पास यहां पे कुछ ब्लेड पढ़े हुए हैं यह है जी हमारे पास जे सीरीज का जे आल राउंड इसके अंदर जे सीरीज के अंदर बिसिकली तीन ब्लेड से जे ओफेंसिव जे कार्बन और जे आल राउंड तो ये जे आल राउंड है और इसकी प्राइस भी मैं यहां पर लिख दूँगा इन्शाला अब हमारे पास दो मजीद कार्टन रहें इस वीडियो के जो आन बॉक्स करने वाले हैं तो अब इस कार्टन को खोलते हैं इस पैकिंग से लग रहा है को काफी एक्सपेंसिव चीज है यह आप चेक करें तो सबसे पहले तो यह हमारे पास केस आ जाते हैं यह बेसिकली special material का केस होता है आप अपने rubber वगयरा इसमें रख सकते हैं जो professional plays होते हैं वो rubber उतारदेते हैं फिर दुवारा पेस करते हैं बार बार इन्हें उताने पड़ते हैं तो उनको कोई case चाहिए होता है जिस केस में उन्होंने वो अपने रबर्स को रखना होता है तो ये केस है इसकी प्राइस भी मैं यहां पर मेंशन कर दूँगा उसके लावा हमारे पास इसके अंदर ये जूला की एज़ टेप आगी है ये बड़े रोल है अगर कोई बड़ा रोल बाय करना चाहता है ये एज़ टेप है और उसके लावा हमारे पास यहां पह आ जाते हैं जी रबर्स सबसे टॉब क्लास के रबर्स सिर्फ जूला में नहीं दुनिया में टॉब क्लास के रबर्स जो हैर और दैनारस सीीरीज के समझे जाते हैं डिनारिस इंफर्नो आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको रेड भी मिल जाएगा और ब्लैक मिल जाएगा यह बिलकुल लेटिस पैकिंग है और यह मैक्स के अंदर है इसके अंदर तीन हार्णस आती है यह मैक्स के अंदर है और आप देख सकते हैं इसकी पैकिंग और यह made in Germany rubber है उसके अलावा अगर हम देखें तो हमारे पास आ जाता है ट्रॉनिक्स CMD ये भी professional series का blade है ये भी professional series का rubber है आप देख सकते हैं यहां पर आपको ये 2.0 के अंदर आ जाता है और spawn की thickness है और ये आपको black के अंदर भी मिल जाएगा और आपको रेड के अंदर भी मिल जाएगा prizes यहां पर मैं आपको mention कर रहा हूँ उसके लावा यहां पर हमारे पास ये भी आउलर्ड ये आपको दिखा चुके हैं इसके मज़रा side पर कर लेता हूँ ता कि मैं देख सकूँ कि क्या क्या चीज़ी हो रहे है उसके लावा हमारे पास आजाता है जी tango ultra ये भी इनकी professional series का blade है max के अंदर है और precision line है दोनों colors में आपको मिल जाएगा black के अंदर भी मिल जाएगा और आपको red के अंदर भी मिल जाएगा सीना जो है ना वो control से बाहर होता जा रहा है उसके लावा ये हमारे पास सबसे लास में आई थिंग वीजेन आप इसके बोल दें वाईन बोल दें कुछ भी बोल दें जो आपका दिल करता है तो ये है ये भी आपको black और red के अंदर मिल जाएगा हम चेक करते हैं इसके लावा हमारे पास कोई और आर्टिकल नहीं है ये लास्ट में बहुत ही popular बड़ा ही लेजंडरी रबर राइजन फायर ये राइजन के अंदर पूरी सीरीज है हमारे पास राइजन फायर आया है जो के दुनिया में बहुत जादा डिमांड है इसकी औ हैं इसके अंदर कुछ लेफट ओवर्स ब्लेड्स हैं जो अलड़ी मैं आपको दुखा चुका हूँ उसके लावा ये हमारे पास एक कार्टन है हाँ ये मैच सीरीज का है सिंपल मैच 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 प्रो ये सारी सीरीज है मैं आप आपके साथ शेयर कर चुका हूँ और इसका स्पोंज भी 2.3 है 2.3 mm थिकनस का स्पोंज है काफी अच्छी क्वालिडी के अंदर 3 स्टार रेटिंग है और अगर आप कहेंगे के कि इसका रिवियू कर रहा है तो इन्शाल हमस्याला मैं रिवियू कर दूँगा प्रइस जहां पर मैं मैंच क्रदूगा तो ये हम्हारे पास आगया की जाती है और यह हमरे पास dozen की packing के अंदर है आपको इस तरह की packing मिलेगी यह dozen ball की packing है 12 ABS material के अंदर है जो flash है उसका material हो रहा है मैं आपको बता चुका हूँ और यह three star rating के अंदर आपको training ball मिल रही है usually training ball होती है वह one star होती है लेकिन आपकी match preparation के लिए यह training ball है आपने अगर match के लिए प्रपेर करना है तो यह balls भी आपको मिल जाएगी price यहां पर मैं आपको mention कर देता हूँ तो आज की वीडियो में इतना ही उमीद है यह वीडियो आपको अच्छे लगी होगी तो review भी इंशाला हम करेंगे पर आज की वीडियो में भी हम give away कर रहे है और हम give away कर रहे है beat bad का जो हमने आपको दिखाया जो भी participate करेगा उसको वीडियो को like करना है comment करना है हमारे silent channel को subscribe किया हो follow किया हो instagram पे facebook पे और टिक टॉक पे और नीचे आपने अच्छे सा comment करना है और जो भी winner होगा हम next वीडियो में कुरां दाजी से announce करेंगे और उस तक पहुंचाएंगे हम बैट बीट उमीद है ये वीडियो आपको अच्छे लगी होगी अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगी है अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए मिलेंगे इंशाला एक नहीं वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस